Ground level is 30 degree. तो देखो मेरे बच्चों, मैं क्वेश्चन समझाने की आपको कोशिश करता हूं, ठीक है, मैं क्वेश्चन को एक्सप्लेन करता हूं, उसके बाद हम फिगर बना लेंगे। क्वेश्चन हमें बोलता क्या है कि एक सर्कस आर्टिस्ट है, फॉर एग्जांपल एक सर्कस आर्टिस्ट है ऐसे, वो क्या काम कर रहा है, वो एक रस्सी लाता है, रस्सी को वो बांध के रखता है एक पोल के साथ। मीन्स सर्कस आर्टिस्ट ने एक रस्सी लाई, रस्सी को उसने बांध के रखा एक पोल के साथ, ठीक है कि नहीं है। फिर हमें क्या काम करना है, जो वो रस्सी है जिसको वो पोल के साथ बांधता है, उसकी जो लेंथ है वो 20 मीटर है। हमें निकालना है कि जिस पोल के साथ उसने रस्सी को बांधा उस पोल की लेंथ क्या है। ऑलरेडी हमें पता है कि पोल जो होता है मेरे बच्चों वो हमेशा खड़ा होता है, means pole is always vertical. अगर मैंने ये ऐसे पोल एक ड्रॉ किया, ठीक, तो पोल का नाम रखूंगा मैं ए बी, ठीक है कि नहीं है। एक सर्कस आर्टिस्ट फॉर एग्जांपल इधर था तो इसने इधर से एक रस्सी को बांध के रखा, रस्सी को बांध के रखा, टॉप से रस्सी को बांध के रखा, मींस ये तो पोल का टॉप है, तो सर्कस आर्टिस्ट ने ऐसे रस्सी को बांध के रखा, ठीक। फिर उसके बाद जो एंगल बनता है रस्सी, मींस जो ये रस्सी है, इस रस्सी का और टॉप ऑफ द पोल का, मींस पोल के टॉप से मैंने रस्सी को बांधा, जो एंगल इधर फॉर्म होता है, जो एंगल इधर बनता है वो 30 डिग्री है, हमें उधर से ही बोला जाता है वो 30 डिग्री है, ठीक। हमें बताना है कि लेंथ ऑफ पोल क्या है, तो इधर मैं रखूंगा फॉर एग्जांपल सी, पोल हमेशा वर्टिकल होता है तो इट मीन्स दैट एंगल ये हमारा 90 डिग्री होगा। जैसा कि आपको पता है या जैसा कि आपको पता होगा कि trignomentry में हम ओनली डील करते हैं राइट एंगल ट्रायंगल्स के साथ, तो 90 डिग्री तो हमारा, हमारा बन गया। अगर हम सॉल्यूशन पे आ जाएंगे, देखो हम सॉल्यूशन में लिखेंगे इट कैन बी ऑब्जर्व्ड, पहले थोड़ा सा हमें इंट्रोडक्शन देना है, इट कैन बी ऑब्जर्व्ड, क्या ऑब्जर्व हो रहा है हमें फ्रॉम द फिगर, मींस हमें लिखना है कि फिगर से हमें ऑब्जर्व हो रहा है, क्या हो रहा है observe, that A B is a pole, A B is a pole, ठीक है कि नहीं है। मींस ये तो एविडेंट है, अगर आपके सामने कोई फिगर रखेगा बोलेगा इसमें पोल क्या कौन सा है, तो आप स्ट्रेट अवे बोलोगे ना ए बी, क्योंकि पोल ही स्ट्रेट होता है। पोल तो ऐसी नहीं हो सकता ना, पोल तो ऐसे वर्टिकल, मतलब हमेशा वर्टिकल ही होता है, पोल ऐसे नहीं होगा ना झुका हुआ, नहीं, पोल हमेशा स्ट्रेट होता है। तो जब आपका ए बी पोल है तो हम करेंगे इन ट्रायंगल In triangle A B C means जो ट्रायंगल ए बी सी हमारी है, ठीक है, उसमें असल में हमें निकालना क्या है, जो हमें निकालना होता है, मीन्स निकालना हमें है ए बी, क्योंकि ए बी जो है वो लेंथ ऑफ पोल है, डिवाइडेड बाय जो हमें दिया हुआ है। दिया हुआ क्या है, जो रस्सी है इसकी लेंथ जो है वो 20 मीटर है, ये दिया हुआ है, मीन्स ए सी तो रस्सी है, तो ए सी रस्सी है डिवाइडेड बाय ए सी, मीन्स जो हमें निकालना है डिवाइडेड बाय जो हमें मालूम करना है इज इक्वल टू जो निकालना डिवाइडेड बाय जो मालूम करना। अगर फिगर में वापस आए, ए बी मेरे बच्चों इस फिगर में परपेंडिकुलर है, ठीक, क्योंकि इधर 90 डिग्री है, side opposite to theta means हमारा एंगल इस टाइम 30 डिग्री है, तो इसके अपोजिट जो एंगल होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर। तो हमारा ए बी इस टाइम परपेंडिकुलर है, ए सी हमारा हाइपोटेन्यूज है, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज। अगर आप वो फार्मूला याद रखोगे, अगर आपको वो फार्मूला याद होगी, पंडित बाई पंडित हरी हरी बाट, ठीक है, तो परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज हमारा होता है, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज हमारा होता है साइन, तो sine is equal to sine और एंगल हमारा 30 डिग्री। फिलहाल आपको समझ आ गया होगा, क्योंकि perpendicular divided by hypotenuse is equal to sine of 30। तो मेरे बच्चों आगे ए बी तो ए बी ही है, डिवाइडेड बाय ए सी का वैल्यू हमारा ऑलरेडी 20 है, is equal to sine 30। अगर ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल देखोगे तो साइन 30 का वैल्यू 1 डिवाइडेड बाई 2 है, which means that A B is equal to 21 or 20 divided by ये वाला 2, ठीक, which means that 2 1 are 2, 2 10 are 20। तो देयरफॉर जो हमारा height of pole, height of pole निकला दैट इज इक्वल टू, वो किसके बराबर निकला, 10 metres. Means height of pole हमें निकालना था, वो हमें निकला 10 मीटर्स, ठीक है। होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। Let's move towards question number 2। देखो क्वेश्चन नंबर 2 क्या है हमारा, A tree breaks due to a storm and the broken part bends so that the top of the tree touches the ground, making an angle 30 degree with it. The distance between the foot of the tree to the point where the top touches the ground is 8 meter. Find the height of tree. Means हमें height of tree निकालनी है। देखो मेरे बच्चों, मैं क्वेश्चन समझाता हूं आपको। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक प्लांट है ऐसे, दिस इज अ प्लांट, ठीक है। अब ये असल में इतना बड़ा था, फॉर एग्जाम्पल इसको मैं, इस वाले पोर्शन को मैं डॉटेड रखता हूं। क्यों डॉटेड रखता हूं अभी आपको समझ आ जाएगा। मीन्स असल में हमारा जो प्लांट था, हमारा जो ट्री, सॉरी ट्री था, ये था ए सी, मीन्स ट्री हमारा था ए सी, ठीक। यहां पे मैंने इस पॉइंट को बी रखा। इस पॉइंट को बी क्यों रखा, देखो मेरे पास एक ट्री था ए सी, बट स्टॉर्म की वजह से जो ये ऊपर वाला हिस्सा था, ये वाला, मीन्स यहां से यहां तक, ए से बी तक, स्टॉर्म आ गया, तूफान आ गया, ये वाला हिस्सा टूट गया। मीन्स जब स्टॉर्म की वजह से ये वाला हिस्सा टूट गया तो ये ग्राउंड ऐसे ग्राउंड को टच करेगा, तो मीन्स कि अब स्टॉर्म आ गया, तूफान, पहले तो ये एसी खड़ा था ऐसे, बट जब तूफान आ गया तो ये वाला हिस्सा यहाँ से कट के नीचे ग्राउंड की तरह टच होता है ऐसे। मीन्स कि अब जो ये ए पोर्शन था वो इधर पहुँच गया, ठीक है कि नहीं है। मीन्स कि जो टॉप था ट्री का, ये तो टॉप था, बट जब ये गिर गया इधर से तो ये टॉप इधर ग्राउंड पे इसने टच किया। वही ये बोल रहा है जब टॉप ग्राउंड को टच करता है तो वो एंगल बनाता है ग्राउंड के साथ 30 डिग्री, मीन्स ये 30 डिग्री एंगल बनाता है फिर ग्राउंड के साथ, ठीक है कि नहीं है। अगर इसको इधर हमने डी नाम रखा तो मीन्स that B D जो है वो है ब्रोकन पार्ट, मीन्स जो टूटा हुआ, ये वाला ए बी जो है टूटा हुआ, तो वही जब इधर पहुँचा तो इधर हमने उसका बी डी नाम रखा, ठीक। मीन्स कि एक ट्री था ए और सी, खड़ा बिल्कुल ऐसे खड़ा था, ठीक है। अभी तूफान की वजह से बीच में कट गया तो जो टूटा वाला हिस्सा था वो ऐसे झुक गया, ठीक है। मिसाल के तौर पर ऐसे हमारा प्लांट, ऐसे हमारा ट्री था, ठीक है। अभी तूफान आ गया तो तूफान की वजह से ये टूटा हुआ हिस्सा ऐसे झुक गया और जो इस, ये तो टॉप था, टॉप ने ग्राउंड को टच किया, ठीक। तो एंगल कितना बना लिया, 30 डिग्री। हमें असल में निकालनी है हाइट ऑफ ट्री, मीन्स हमें हाइट ऑफ ट्री निकालनी है, ठीक। देखो अगर मैं पहले करूँ क्वेश्चन को स्टार्ट करूँ तो मैं बोलूँगा, मगर ऊपर से एक और एक कंडीशन हमें दी हुई है, मीन्स जिधर से टॉप अब ग्राउंड को टच करता है टू the जहाँ पे पौधा ट्री लगा हुआ है, इधर अगर आपको देखोगे the distance between the foot of the tree, foot of the tree तो ये सी है, ठीक है, फुट ऑफ the tree जहाँ पे पौधा ट्री लगा हुआ है, to the point where the top touches the ground, जहाँ पे टॉप ग्राउंड को टच करता है तो वो तो इधर टच करता है, ये 8 मीटर्स है, मीन्स ये उधर से ही बोल, बोला है हमें कि ये 8 मीटर्स है, हमें ट्री की हाइट निकालनी है। तो अगर मैं सोल्यूशन पे आ जाऊँ, मैं बोलूँगा let A C was the original tree, जैसा कि आपको मैंने अभी अभी बोला कि एसी में हमारा जो ये एसी था ये हमारा ओरिजिनल ट्री था, ठीक है कि नहीं है। अभी ड्यू टू स्टॉर्म, बट तूफान की वजह से, किसकी वजह से, तूफान की वजह से हमें थोड़ा बहुत पहले एक्सप्लेन करना पड़ता है ताकि एग्जामिनर को भी समझ आ जाए कि बच्चा चाहता क्या है या हमारे भी कोई डाउट ना रहे जब हम आगे बढ़े, ठीक है कि नहीं है। तो due to storm it was broken into two parts, it was broken into two parts, ठीक है कि नहीं है। अभी स्टॉर्म की वजह से ये दो हिस्सों में तकसीम हो गया, ठीक, making an angle of, making Angle of 30 degree with ground means फिर उसने क्या 30 डिग्री एंगल बना लिया ग्राउंड के साथ, ठीक है कि नहीं है। अब अगर हम पहला वाला चीज करें, हम मेरे बच्चों ये वाली ट्रायंगल लेते हैं, असल में हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है हाइट ऑफ ट्री। तो हाइट ऑफ ट्री क्या है, एक तो ये वाला बीसी पोर्शन है और दूसरा वाला ये बीडी पोर्शन है, क्योंकि ये तो टूटा हुआ हिस्सा जो इधर ग्राउंड पे फिर मतलब ग्राउंड पे आके लगा, ठीक है कि नहीं है। मीन जो ए बी, आप सोचोगे नहीं ट्री की लेंथ तो ए सी थी, बट नहीं, ए बी जो वाला हिस्सा था वो ग्राउंड ऐसे झुक के ऐसे ग्राउंड पे आ गया ना, it means that tree हमारा जो है वो B C plus B D है, ठीक है कि नहीं है। मीन्स हमें बी सी भी निकालना है, बी डी भी निकालना है, तभी हमें फुल ट्री की लेंथ मालूम पड़ेगी। अगर मैं करूं पहले इन ट्रायंगल बी सी डी, तो एंगल पौधा ऑलरेडी वर्टिकल होता है तो एंगल हमारा 90 डिग्री होगा, ठीक। मैं करूंगा in triangle B C D, triangle B C D में, ठीक है कि नहीं है। अगर मैं ट्रायंगल बी सी डी करूं तो मुझे ऑलरेडी दिया हुआ क्या है मालूम, मुझे करना है बी सी, तो बी सी मुझे मालूम करना है, डिवाइडेड बाय दिया हुआ क्या है सी डी हमें दिया हुआ है, that is equal means ये वाला परपेंडिकुलर है डिवाइडेड बाय ये वाली बेस है, बीसी तो परपेंडिकुलर है, बीसी मीन्स परपेंडिकुलर, ये C D means base, perpendicular divided by base कितना होता है, वो होता है टेन, और एंगल हमारा कितना टेन ऑफ थर्टी डिग्री, ठीक। Which means that BC हमारा मालूम करना डिवाइडेड बाय सी डी, वो तो आठ है, is equal to tan of thirty, tan thirty बराबर होता है one divided by under root of three. Trigonometric table अगर आपको याद होगा तो आपको खुद ही पता चल गया होगा कि tan thirty yes one divided by under root of three के ही बराबर होता है। तो which means that मैं लिख सकता हूं B C is equal to eight one are eight divided by under root of three. तो हमारा फिलहाल निकला वो वाला पोर्शन जो फिलहाल अभी भी खड़ा है, बट अभी हमें निकालना है ना जो टूट गया, ठीक है। अगेन करेंगे हम, नाउ फिर से करेंगे हम कौन सा वाला, अब टूटा हुआ हिस्सा हमें निकालना है, मीन्स बीडी निकालना है, तो बीडी निकाला डिवाइडेड बाय, क्योंकि जो मालूम करना है उसको ऊपर ही रखो, डिवाइडेड बाय जो दिया हुआ है मीन्स सीडी दिया हुआ है। अगर ये देखोगे तो इस टाइम बीडी जो है ये हाइपोटेन्यूज है, डिवाइडेड बाय सीडी जो है ये क्या है, ये बेस है। आप इधर नहीं लिखना, मीन्स मैं आपको समझाने के लिए इधर लिख, लिख रहा हूं कि ये हाइपोटेन्यूज ये base, hypotenuse divided by base क्या होता है, ये होता है सेक, और एंगल फिर से कितना thirty degree, which means that BD हमारा कितना मालूम करना, BD divided by CD कितना आठ is equal to sec thirty, sec thirty कितना होता है, वो होता है two divided by under root of three, two divided by under root of three, ठीक है। सेक थर्टी का वैल्यू होता है two divided by under root of three. अभी आपका which means that हमारा जो बीडी है वो निकला एट टू आर, जब ये एट इस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा टू के साथ, तो eight two are sixteen divided by under root of three, divided by under root of three, means जो पार्ट ऑफ the tree खड़ा है वो ये है, जो ब्रोकन है वो ये है, ठीक है। तो अगर मैं करूं therefore height of tree.
हाइट ऑफ ट्री। तो हाइट ऑफ ट्री मेरा क्या निकलेगा, वो निकलेगा 8 divided by under root of 3, उसको प्लस करना है 16 divided by under root of 3। यही करना है कि नहीं करना है? बिल्कुल। एक तो वो वाला पार्ट जो खड़ा है, दूसरा तो वो वाला पार्ट जो ब्रोकन है। तो अगर मैं इनको सिंप्लीफाई करूं, नीचे अंडर रूट थ्री कॉमन है, ऊपर से 16 प्लस 8 वो तो 24 बनेगा। मीन्स हमारा जो हाइट ऑफ ट्री था वो निकला 24 divided by under root of 3। But root हमें असल में डिनोमिनेटर में नहीं रखना होता है, इसीलिए हम इसको रैशनलाइजेशन करके नीचे भी अंडर रूट थ्री ऊपर भी अंडर रूट थ्री, ठीक। जब इसको अंडर रूट थ्री से नीचे मल्टीप्लाई किया और ऊपर मल्टीप्लाई किया तो ऊपर बनेगा 24 अंडर रूट थ्री, बनेगा कि नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा। डिवाइडेड बाय नीचे क्या बनेगा, under root three into under root three, वो होता है under root three square. Under root three square बनेगा डायरेक्टली थ्री, क्योंकि देखो under root three square, square और रूट कैंसिल होके वो थ्री बनेगा। Three one are three, three eight are twenty four, it means that हमें निकला eight under root three, eight under root three. तो देयरफॉर जो हमारा हाइट ऑफ ट्री था, मीन्स ट्री का हाइट, वो हमारा निकला eight under root three metres. ठीक है कि नहीं है? होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं रही होगी। तो we will move towards question number 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 जो हमारा है, देखो <clears throat> क्वेश्चन समझाने की कोशिश मैं कर रहा हूं। A contractor plans to install two slides for children to play in a park. For the children below the age of 5 years, she prefers to have a slide where the top is at a height of 1.5 meter and inclined at an angle of 30 degree to the ground, whereas for the elder children, she wants to have a steep side at a height of 3 meter inclined at an angle of 60 degree. देखो मैं आपको क्वेश्चन समझाता हूं बस। हमारे पास मीन्स मैं, मेरे पास दो मीन्स एक कंट्रैक्टर है, ठीक है कि नहीं है? कंट्रैक्टर मीन्स चीजें बनाने वाला। वो चाहता है, उसके पास दो एज ग्रुप के बच्चे हैं, एक तो यंग बच्चे, दूसरे एल्डर बच्चे, मीन्स जो थोड़े बड़े हैं। एक below age group of 5 means 5 साल से नीचे उम्र के, दूसरे 5 साल के ऊपर बच्चे, ठीक है कि नहीं है? वो स्लाइड्स बनाना चाहता है उनके लिए। स्लाइड्स मीन्स ऐसे होते हैं, फॉर एग्जांपल ऐसे एक पोल होता है, ऐसे होता है, बच्चे यहाँ पे चढ़ के इधर से खुद मतलब इधर से नीचे आते हैं ताकि उनको मजा आता है वो करने से। Means it is just a game for the children, बच्चों के लिए गेम होता है। तो दो टाइप के बच्चे उसने बनाए, मीन्स हम रखेंगे इधर सोल्यूशन में दो टाइप के बच्चे, मीन्स इधर से हम रखेंगे, इधर से हम रखेंगे यंग चिल्ड्रन और इधर से हम रखेंगे एल्डर चिल्ड्रन।
अब दो ग्रुप उसने बना लिए हैं already, young and elder children, ठीक। अभी यंग बच्चों के लिए वो स्लाइड बना रहा है, तो it means that अगर पोल ऐसे खड़ा है, स्लाइड उसने बना ली, ठीक है कि नहीं है, तो स्लाइड उसने ऐसे लगा ली उसमें, और एंगल स्लाइड ने कितनी बना ली for the younger children, means जो 5 साल से कम बच्चे हैं। फॉर एग्जाम्पल इसका मैं नाम रखता हूं इधर ए, इसका नाम रखता हूं मैं बी, इसका नाम रखता हूं मैं सी, ठीक है कि नहीं है। अगर उसने ये मीन्स की जो पोल है कितना, देखो whose top is at a height of 1.5 meter, means की जो स्लाइड है उधर का जो पोल उसका लेंथ है 1.5 मीटर, ठीक। और स्लाइड हमारी एसी है, मीन्स ये हमारी स्लाइड है छोटे बच्चों के लिए, और एंगल छोटे बच्चों के लिए 30 डिग्री बन रहा है। और बड़े बच्चों के लिए फिर से ऐसे फिगर, ऐसे ही, मीन्स ये पोल खड़ा, स्लाइड ऐसे इसने डाली, बट इधर ये क्या काम कर रहा है, इधर ये 3 मीटर पोल लगा रहा है, मीन्स 3 मीटर। फॉर एग्जाम्पल इसका नाम मैं रखूंगा पी, इसका नाम मैं रखूंगा क्यू और इसका नाम मैं रखूंगा आर, ठीक। तो पोल है तो वर्टिकल एंगल मीन्स वर्टिकल होता है तो 90 डिग्री एंगल बना लेगा, और स्लाइड इधर आर पी है, मीन्स ये इधर स्लाइड है in case of elder children and in case of younger children, ठीक है कि नहीं है। इसकी एक फिगर मैं आपको दिखाता हूं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहे, आप देख पाओ कि स्लाइड क्या होती है। गौर से देखो इसको, ये स्लाइड होती है, देखो अगर आप देख पाओगे तो ये पोल लगा हुआ है और ये इधर से स्लाइड है, तो स्लाइड से बच्चे नीचे उतर जाते हैं, ठीक है कि नहीं है। ऐसे हमने रखा ये पोल और ये स्लाइड, ठीक, ठीक है। होप आपको ये समझ आ गया होगा। तो हमें स्लाइड निकालनी है, स्लाइड की लेंथ दोनों केसेस में। अगर मैं छोटे बच्चों के केस में करूं तो मैं करूंगा इन ट्रायंगल ए बी और सी, ट्रायंगल तो ए बी सी मेरी है, ठीक है कि नहीं है। मालूम मुझे करना है ए सी, मीन स्लाइड तो ए सी है, डिवाइडेड बाई दिया हुआ है मेरा ए बी मीन्स पोल की लेंथ, ठीक, which means that देखो ए सी हमारा क्या है, ए सी तो हमारा है हाइपोटेन्यूज इधर, क्योंकि 90 डिग्री के अपोजिट जो होता है वो हाइपोटेन्यूज है, और ए बी क्या हमारा है, ए बी तो हमारा perpendicular, hypotenuse divided by perpendicular मेरे बच्चों कोसेक ऑफ एंगल कितना 30 डिग्री, ठीक है कि नहीं है, एंगल तो दिया हुआ है ना 30 degree, which means that AC, सो मत गौर से देखो इसको, एसी तो स्लाइड मींस इसको मालूम करना है, डिवाइडेड बाय ए बी वो कितना है 1.5 is equal to cosec 30, cosec 30 का वैल्यू 2 होता है, which means that AC is equal to 1.5 multiplied by 2 that's equal to 3 meters। तो मीन्स जो छोटे बच्चों के लिए स्लाइड उसने रखी थी उसकी क्या लेंथ थी 3 मीटर्स। अब बड़े बच्चों के लिए अगेन मैं करूंगा in triangle P Q and R, triangle P Q R में मालूम क्या करना मुझे, मालूम करना है पी आर डिवाइडेड बाय दिया हुआ क्या है P Q is equal to, इस टाइम भी ये हाइपोटेन्यूज और ये परपेंडिकुलर, तो मीन्स फिर से कसेक ऑफ एंगल इस टाइम कितना, बड़े बच्चों के केस में एंगल 60 डिग्री है तो एंगल इधर 60 डिग्री है, तो cosec of 60 degree, which means that P R तो पी आर ही डिवाइडेड बाय पी क्यू का लेंथ कितना 3 is equal to cosec of 60, cosec 60 का value 2 divided by under root of 3, which means that P R जो हमारा निकलेगा it will be equal to 3 2 are 6 divided by under root of 3, ठीक है, which means that आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो 6 divided by under root of 3, rationalisation करके ऊपर भी अंडर रूट ऑफ 3 से मल्टीप्लाई, नीचे भी अंडर रूट 3 से मल्टीप्लाई। अगर इसको करोगे तो इधर बनेगा 6 into under root 3, 6 under root 3, ठीक, divided by under root 3 into under root 3, under root 3 square, square root cancel करके 3 निकलेगा। मीन्स देखो कैसे, under root 3 into under root 3, under root 3 square बनेगा और फिर स्क्वायर और रूट कैंसिल करके 3 रहेगा खाली, 3 1 are 3 2 are 6। Means जो बड़े वाले बच्चों की लेंथ ऑफ स्लाइड थी वो थी 2 अंडर रूट 3। तो देयरफॉर आप लिख सकते हो, अ, इधर, इधर मैं ये शिफ्ट करूंगा, देयरफॉर आप लिख सकते हो P R is equal to 2 under root 3 meters. Hope you understood this. Question में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आसान है। ऑफकोर्स क्वेश्चन की लेंथ थोड़ी बड़ी है बट उससे घबराना बिल्कुल भी नहीं। You are my students, you don't need to worry, move straight away, आगे बढ़ते रहो, बस क्वेश्चन को समझते रहो, ठीक है। Let's move towards question number next. देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या हमारा, The angle of elevation of the top of a tower from a point on the ground which is 30 meter away from the foot of the tower is 30 degree. Find the height of tower. देखो हमारे पास एक टावर है, फॉर एग्जांपल ये मेरा टावर है। टावर ऑलवेज वर्टिकल होता है, मीन्स खड़ा होता है, तो टावर ए बी का नाम मैंने टावर को रखा, ठीक है कि नहीं है। The angle of elevation of the top of a tower from the point of a ground, for example इधर ग्राउंड पे एक पॉइंट है, पॉइंट का नाम हमने सी रखा, ठीक। अभी एंगल ऑफ एलिवेशन मीन्स जब हम नीचे से ऊपर की तरह देखते हैं, मीन्स आप नीचे हो तो आपने आसमान की तरह देखा तो आपकी आंखों ने आसमान के साथ एंगल ऑफ एलिवेशन बना लिया। फॉर एग्जांपल आप ऊपर बैठे हो, छत पे बैठे हो तो आपने नीचे जमीन की तरह देखा, ऊपर से जब आप नीचे देखते हो तो आपकी आंखें एंगल ऑफ डिप्रेशन बनाती है। तो ये एक टावर है, मीन्स ए बी एक टावर है, ठीक है कि नहीं है। आप ग्राउंड पे बैठे हो, फॉर एग्जांपल ये ग्राउंड है, ठीक, ग्राउंड पे आप बैठे हो तो मीन्स फॉर एग्जांपल ये ग्राउंड है, ठीक, आप ग्राउंड पे बैठे हो, एक पॉइंट पे आपने टावर की ऊपर की तरह देखा तो आपने इधर से मीन्स सी से टावर की ऊपर की तरह देखा तो आपकी आंखों ने टावर के टॉप के साथ, ये तो टावर का टॉप है, इसके साथ 30 डिग्री एंगल बना लिया, मीन्स बना लिया 30 डिग्री एंगल, ठीक है कि नहीं है। फिर बोल रहा है which is 30 metre away from the foot of the tower, means जिस पॉइंट पे आपका एंगल बनता है वो point foot of the tower से, फुट ऑफ the tower तो ये है मीन्स टावर की बेस, वो 30 मीटर दूर है, मीन्स ये दोनों 30 मीटर दूर है, मीन्स जिधर से आप टावर को ऑब्जर्व कर रहे हो और फुट के टावर के दरमियान 30 मीटर डिस्टेंस है, ठीक है। हमें क्या निकालना है, we need to find the height of हाइट ऑफ टॉवर हम क्या रखेंगे, हम पहले लिखेंगे straight forward, let A B जो हमारी है be the height of tower, means A B हमारे टावर की हाइट, ठीक। जब ए बी हमारे टावर की हाइट है तो इधर एंगल 90 डिग्री होगा, तो in triangle A B C, in triangle A B C, जो हमारा ट्रायंगल ए बी सी है उसमें क्या, देखो मालूम क्या करना है हमें, ए बी मालूम करना है, तो ए बी मालूम करना है डिवाइडेड बाय, ठीक, ए बी मालूम करना है डिवाइडेड बाय बी सी दिया हुआ, मींस बी सी तो दिया हुआ है इज इक्वल टू, देखो ए बी अगर आप देखोगे, ए बी ये तो परपेंडिकुलर है और बी सी क्या है, बी सी तो बेस है, और परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस क्या होता है, शाबाश, होता है टेन ऑफ थर्टी डिग्री, ठीक है। Which means that A B हमारा हमें मालूम करना, means height of tower divided by B, B C हमारा thirty is equal to tan of thirty, tan thirty का वैल्यू कितना, शाबाश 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 शाबाश, one divided by under root of three होता है। दिमाग पे जोर मत डालो। Which means that A B is equal to thirty into one thirty होता है divided by under root of three, ठीक निकला। बट मैंने आपको अभी तक तीन बार बोला कि जब हमारा डिनोमिनेटर रूट में निकलता है तो उसको हम रैशनलाइजेशन करते हैं, which means that आप लिख सकते हो A B is equal to twenty sorry thirty divided by under root of three, multiply करना है ऊपर भी अंडर रूट ऑफ थ्री से, नीचे भी अंडर रूट ऑफ थ्री से, ठीक। Which means that ऊपर हमारा आएगा thirty into under root three means thirty under root three, नीचे हमारा आएगा under root three into under root three, under root three square आएगा, अंडर रूट थ्री स्क्वायर आएगा, स्क्वायर और रूट कैंसिल होके उधर थ्री बचा खाली, तो three one are three, three ten are thirty, ठीक है। तो हमारा क्या निकला, ten under root of three. Therefore हमारा हाइट ऑफ किसका, हाइट ऑफ टावर जो था वो कितना निकला, हाइट ऑफ टावर जो था वो निकला ten under root of three metres, ठीक है। Hope you understood this question. फिर से बोल रहा हूं कि उतना मुश्किल नहीं है। Let's move towards question number next. तो मेरे बच्चों जो क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा वो है a kite is flying at a height of sixty metre. Question समझाता हूं मैं। फॉर एग्जाम्पल एक काइट हमारी है, काइट हमने इधर से इधर उड़ा ली, ठीक है, तो काइट तो स्ट्रेट उड़ती है ना, क्योंकि काइट ऐसे वैसे नहीं उड़ती है, स्ट्रेट ही उड़ती है। मीन्स काइट उड़ती है sixty metre, means for example यहां से ग्राउंड स्टार्ट होता है तो काइट सिक्सटी मीटर हाई उड़ती है जमीन से, ठीक है कि नहीं है। अभी काइट जो है फॉर एग्जांपल काइट तो इस पॉइंट पे अब है, ठीक, काइट एक स्टिंग से बंधी हुई, मीन्स एक रस्सी से, एक धागे से बंधी हुई है, ठीक है कि नहीं है, ठीक। बट धागे जो इसका ये रस्सी बंधी हुई है, धागा बंधा हुआ है, इसमें कोई गांठ नहीं है, नॉट नहीं है या लूज नहीं है, ठीक है कि नहीं है। इधर लिखा हुआ है Find the length of the, there is no slack means there is no knot means that it's tightly held, means रस्सी जो है, फॉर एग्जांपल ये ग्राउंड हमारा, ग्राउंड से ऊपर पतंग उड़ रही है 60 मीटर हाई, ठीक है कि नहीं है। अभी रस्सी जो ये सॉरी काइट है, काइट से स्टिंग बंधी हुई, मींस एक धागा बंधा हुआ tightly to the ground, ground से टाइटली बंधा हुआ, ठीक है। जो ग्राउंड से बनाता है एंगल 60 डिग्री, मींस ग्राउंड से इसने एंगल कितना बना लिया, 60 डिग्री एंगल बना लिया। फॉर एग्जाम्पल इसका नाम मैं रखूंगा के एल, ठीक है। तो इधर फॉर एग्जाम्पल मैं पी रखता हूं, तो ये वर्टिकल है तो एंगल इधर इसका क्या होगा, इसका एंगल सॉरी इसका एंगल 90 डिग्री होगा, ठीक है कि नहीं है। अगर मैं सोल्यूशन पे आ जाऊं तो सोल्यूशन में मैं क्या लिखूं, लेट मींस मैं लिखूंगा let K be the kite, K be the kite. K जो हमारी है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी बोला, इधर काइट है, ठीक है कि नहीं है। And the string is tight, and the string is tied to point P on ground. Means कि काइट अगर हमारी ये है तो इस पॉइंट पे हमने इस स्टिंग को, मींस जो धागा उस पे बंधा हुआ था उसको हमने इधर बांध दिया, ठीक है कि नहीं है। तो अगर मैं करूं इन ट्रायंगल, किस ट्रायंगल में, के एल और पी, मींस ट्रायंगल इस टाइम है के एल पी, ठीक है कि नहीं है। देखो मालूम क्या करना है, पहले मालूम जो करना है के पी तो मालूम करना है, डिवाइडेड बाय दिया हुआ क्या है K L is equal to, देखो के पी हमारा क्या है हाइपोटेन्यूस है, डिवाइडेड बाय के एल हमारा क्या है, के एल परपेंडिकुलर है, हाइपोटेन्यूस डिवाइडेड बाय परपेंडिकुलर मेरे बच्चों हमेशा कोसेक ऑफ एंगल है 60 डिग्री, ठीक है कि नहीं है। आपको ये लिखने की जरूरत नहीं है, ये मैं ऐसे ही बोल रहा हूं आपको in order to make you people understand, ठीक है। तो के पी तो के पी ही हमारा है, डिवाइडेड बाय के एल, के एल की उधर से ही दिया हुआ है कि ये 60 है, is equal to cosec of 60 degree, उसका value 2 divided by under root of 3, ठीक। Which implies that K P जो हमारा है that's equal to 60 into 2, cross multiplication इनको या ऊपर चढ़ेगा तो मल्टीप्लाई होगा, मीन्स वो होता है 120 divided by under root of 3, ठीक है। Which means that आपका रूट में इस टाइम भी डिनोमिनेटर है, तो आप क्या करोगे 120 divided by under root of 3, इधर से भी अंडर रूट ऑफ 3 मल्टीप्लाई करोगे, नीचे से भी अंडर रूट 3 मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। मीन्स इसको हम रैशनलाइजेशन बोलते हैं। तो ऊपर आएगा 120 अंडर रूट 3, नीचे आएगा फिर से अंडर रूट 3 का square, means under root 3 का स्क्वायर, स्क्वायर और रूट कैंसिल करके उधर से क्या बचेगा 3, तो हमने इधर लिखा 3, 3 1 are 3, 3 4 are 12, 3 0 are 0, which means that हमारा जो लेंथ ऑफ स्ट्रिंग निकला वो कितना निकला, वो निकला, हम्म, हमारा था केपी, तो केपी दैट्स इक्वल टू कितना निकला, 40 अंडर रूट ऑफ 3, 40 अंडर रूट ऑफ 3 मीटर्स, ठीक है कि नहीं है, 40 अंडर रूट ऑफ 3 मीटर्स आपका निकला। Hope you understood this question. तो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन जो है we are, uh, going to try, uh, them in the next video, but, uh, hope आपको ये पांचों के पांच क्वेश्चन समझ आ गए होंगे, इनमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रही होगी। एंड इन केस मैं फिर से रिपीट करता हूं, इन केस आपको कोई भी प्रॉब्लम इन में रहेगी, इन क्वेश्चंस में रहेगी, वीडियो में आपको किसी भी जगह कोई भी प्रॉब्लम दिखेगी तो प्लीज लेट मी नो। आपको आपके कंसेप्ट्स किसी जगह इनकम्प्लीट रहे, आपको समझ नहीं पूरा आया तो please let me know. Uh, thank you and, uh, have a good day.